exercise 1.4 से question number 6 करेंगे। In a class test plus three marks are given for every correct answer. किसी क्लास टेस्ट के अंदर हर सही जवाब के प्लस थ्री मार्क्स दिए जाते हैं and minus two marks are given for every incorrect answer. और अगर जवाब गलत दिया जाता है तो हर गलत जवाब के माइनस टू मार्क्स दिए जाते हैं, यानी कि दो नंबर कट जाएँगे। And no marks for not attempting any question. अगर क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं किया जाता है तो उसके आपको नो मार्क्स मिलेंगे, यानी कि कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, जीरो मार्क्स मिलेंगे। नंबर वन पे पूछा है राधिका स्कोर 20 मार्क्स। राधिका एक लड़की है, उसने टोटल 20 मार्क्स स्कोर किए हैं। If she has got 12 correct answers, अगर उसने 12 क्वेश्चंस का जवाब सही दिया है तो how many questions has she attempted incorrectly, तो उसने कितने क्वेश्चंस को गलत अटेम्प्ट किया है, यानी कि इनकरेक्टली कितने क्वेश्चंस का जवाब उसने गलत दिया है, ये आपको बताना है। तो हमें दे रखा है कि टोटल स्कोर जो है राधिका का वो 20 मार्क्स है और 12 क्वेश्चंस उसने राइट अटेम्प्ट किए और हर एक सही जवाब के उसको 3 मार्क्स मिलते हैं। तो 12 थ्री जार हो गया है 36, यानी 36 आंसर्स, 36 जो मार्क्स है वो उसने ऑब्टेन किए हैं, लेकिन फाइनल उसका स्कोर 20 मार्क्स है। तो 36 से 20 हो गया, यानी कि कुछ मार्क्स कटे हैं। अब ये जो कटे हैं ये वो मार्क्स कटे हैं जो गलत जवाब की वजह से कटे हैं। अब जवाब उसने गलत कितने दिए हैं ये आपको निकालना है। तो सबसे पहले हम ये लिखेंगे राधिका स्कोर इज 20, यानी कि राधिका का स्कोर 20 है। फिर हम ये लिखेंगे कि उसको सही क्वेश्चन से कितने मार्क्स मिले हैं, marks obtained from correct answers, जो जवाब उसने सही दिए हैं उसके मिलेंगे उसे 12 इंटू थ्री यानी कि 36 मार्क्स, क्योंकि एक सही जवाब के तीन नंबर मिलते हैं, 12 उसने जवाब सही दिए हैं। अब 36 से 20 हो गया, मार्क्स कटे हैं। अब मार्क्स कटे कितने हैं ये हम निकालेंगे। तो marks obtained from incorrect answers, देखिए टोटल स्कोर तो उसका 20 है, 20 में से ये वाला स्कोर माइनस कर देंगे जो राइट आंसर देने पर मिला है, तो ये माइनस कर देंगे तो वो मार्क्स पता चल जाएँगे जो गलत जवाब देने से उसको मिले हैं। तो 20 में से 36 माइनस करेंगे तो प्लस माइनस माइनस हो गया, यानी सब्ट्रैक्ट हो गया। 36 में से 20 माइनस करेंगे तो 16 आ गया, और ये माइनस का आएगा क्योंकि माइनस का नंबर बड़ा है। ये माइनस सिक्सटीन ये दिखाता है कि राधिका के 16 नंबर कटे हैं। अब 16 नंबर कटे हैं तो ये गलत जवाब देने की वजह से कटे हैं, और एक गलत जवाब के मार्क्स कटते हैं उसके दो, यानी कि माइनस टू। तो टोटल जो उसका स्कोर है जो गलत जवाब से हुआ है वो है माइनस सिक्सटीन, और एक आंसर से स्कोर मिलता है माइनस टू। तो इनको डिवाइड करने से जो वैल्यू आएगी एट आएगा। ये एट ही वो क्वेश्चन है जो उसने गलत जवाब दिए। तो नंबर ऑफ़ इनकरेक्ट आंसर्स हो जाएगा minus sixteen divided by minus two. Minus से माइनस कट गया तो ये आ गया है एट। यानी राधिका ने एट क्वेश्चंस के जवाब गलत दिए हैं। ये तो इसका फ़र्स्ट पार्ट है। सेम टू सेम बिल्कुल इसी तरह का इसका सेकंड पार्ट है। चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट में है Mohini. Mohini scores minus five marks in his test. Mohini के मार्क्स है माइनस फाइव, टोटल उसका स्कोर है ये। Though she has got seven correct answers, जबकि उसने सेवन क्वेश्चंस का सही जवाब दिया है। अब जब सेवन क्वेश्चंस का सही जवाब दिया है और एक सही जवाब के तीन नंबर मिलते हैं तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन मार्क्स तो उसने ऑब्टेन किए हैं सही जवाब देके, लेकिन फाइनली स्कोर जो उसका बन गया है वो माइनस फाइव हो गया है। यानी ट्वेंटी वन से माइनस फाइव बन गया तो कम हो गया, कम हुआ है तो यानी कि उसके नंबर कटे हैं, और नंबर जो कटे हैं वो गलत जवाब देने की वजह से कटे हैं। तो how many questions has she attempted incorrectly, तो उसने कितने जवाब गलत दिए हैं। सेम टू सेम बिल्कुल इसी तरह से करना है हमें। पहले लिखेंगे मोहिनी स्कोर माइनस फाइव, फिर हम लिखेंगे marks obtained from correct answers, जो मार्क्स उसको करेक्ट आंसर से मिले हैं वो है seven into three. Seven correct answers है, एक करेक्ट आंसर्स के थ्री मिले हैं तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। अब टोटल स्कोर माइनस फाइव है और ट्वेंटी वन वो नंबर है जो करेक्ट आंसर से मिले हैं, तो therefore marks obtained from incorrect answers ये हो जाएगा टोटल स्कोर में से ये वाले मार्क्स माइनस हो जाएँगे। अब माइनस माइनस प्लस हो जाता है, यानी कि ये दोनों ऐड हो जाएँगे, तो 21 में 5 ऐड करेंगे तो ये आएगा 26, और क्योंकि दोनों ही माइनस के हैं तो माइनस का 26। तो माइनस ट्वेंटी सिक्स ये दिखाता है कि उसके 26 मार्क्स कट गए हैं। अब ये जो कटे हैं 26 मार्क्स कट गए हैं और एक गलत जवाब के उसके मार्क्स कटते हैं 2, यानी कि माइनस टू मिलता है उसको एक गलत जवाब का, और टोटल जो उसको मार्क्स मिले हैं गलत जवाब से वो माइनस ट्वेंटी सिक्स है। तो इनका डिवाइड कर देंगे, जो वैल्यू आएगी वो ही होंगे वो क्वेश्चंस जो उसने गलत अटेम्प्ट किए हैं। तो माइनस से माइनस कटेगा, 26 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 13 आएगा। तो हम लास्ट में लिखेंगे number of incorrect answers is equal to ये वाला स्कोर जो करेक्ट, जो इनकरेक्ट आंसर से मिला है और एक इनकरेक्ट आंसर का उसको जो मार्क्स मिलता है उससे डिवाइड कर देंगे। माइनस से माइनस कट गया, डिवाइड करके 13 आ गया, तो इनकरेक्ट आंसर्स उसके 13 है। ये सेकंड पार्ट है। इसी क्वेश्चन के अंदर एक थर्ड पार्ट भी है। अब हम थर्ड पार्ट करेंगे, वो थोड़ा सा अलग है, इससे थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से देखना आप। राकेश स्कोर्स 18 मार्क्स। राकेश एक लड़का है, उसने टोटल 18 मार्क्स स्कोर किए हैं।
बाय अटेम्प्टिंग 16 क्वेश्चंस, और उसने 16 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया है। How many questions has he attempted correctly and how many has he attempted incorrectly. तो उसने कितने जवाब तो सही दिए हैं और कितने जवाब उसने गलत दिए हैं, ये दोनों आपको निकालने हैं। तो क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है, ना तो आपको ये दे रखा कि कितने सही जवाब दिए हैं, ना आपको ये दे रखा कि कितने गलत जवाब दिए हैं, बस टोटल स्कोर दे रखा है और ये दे रखा है कि टोटल क्वेश्चंस उसने कितने अटेम्प्ट किए हैं। तो यहाँ पे हम ये जो राइट आंसर्स है ना, करेक्ट वाले, इन्हें हम लेट कर लेते हैं। तो let number of correct answers is equal to x. जब करेक्ट आंसर्स उसके x हो गए तो इनकरेक्ट हो जाएँगे 16 minus x. Then number of incorrect answers is equal to 16 minus x, क्योंकि टोटल क्वेश्चन तो 16 है, उसमें से x जो है वो करेक्ट है, तो 16 में से x minus कर देंगे तो हमें इनकरेक्ट का पता चल जाएगा। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के हिसाब से जो करेक्ट आंसर है, एक करेक्ट आंसर के 3 मार्क्स मिलते हैं। तो ये तो वो मार्क्स हो गए हैं, 3 से मल्टीप्लाई करके वो मार्क्स आ जाएँगे जो उसको सही जवाब से मिले हैं, प्लस 16 माइनस एक्स, ये उसके गलत जवाब है, और एक गलत जवाब के उसको मार्क्स मिलते हैं माइनस टू, तो माइनस टू से इसे मल्टीप्लाई करने से वो मार्क्स आ जाएँगे जो उसको गलत जवाब देने से मिले हैं, और ये दोनों मिलके उसका टोटल स्कोर बनेगा, और टोटल स्कोर यहाँ पे 18 दे रखा है। तो एक सिंपल सी इक्वेशन बन गई है, वो मार्क्स जो सही जवाब से मिले हैं, वो मार्क्स जो गलत जवाब से मिले हैं, और टोटल मिल गए हैं उसको 18 मार्क्स। अब इस इक्वेशन को हम सॉल्व कर देते हैं। तो x को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 3x आएगा। यहां आप देख रहे होंगे minus two multiply sixteen minus x, अंदर दो वैल्यूज है ना, तो यहां पे आपकी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगेगी, यानी माइनस टू को पहले 16 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी टू, फिर माइनस टू को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस और माइनस मिलके प्लस बन गया, और टू को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स हो गया, इज इक्वल टू एटीन। अब लेफ्ट साइड में मैं देख रहा हूं कि थ्री एक्स और टू एक्स ये लाइक टर्म्स हैं, दोनों प्लस के हैं, तो थ्री और टू मिलके बन गया है five x is equal to eighteen अपनी जगह पे है। यहां पे माइनस का थर्टी टू जब अपनी साइड चेंज करके दूसरी तरफ जाएगा तो ये प्लस का थर्टी टू हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में five x as it is रहेगा, एटीन प्लस थर्टी टू सम करेंगे तो ये फिफ्टी आ जाएगा। हमें वैल्यू चाहिए x की, तो x को हमें अकेला छोड़ना पड़ेगा। जब x के साथ से हम 5 हटाएंगे, यहां x के साथ जो 5 है ये मल्टीप्लाई में है, तो दूसरी तरफ जाके ये 5 डिवाइड में चला जाएगा। सॉल्व करते ही हमें x की वैल्यू मिल जाएगी, 50 को 5 से डिवाइड करेंगे तो ये 10 आ गया।
और टेन क्या है? ये एक्स है और ये करेक्ट आंसर्स हैं। तो अब हम अपना आंसर लिख देंगे, यहाँ हमारा आंसर आएगा। तो therefore correct answers is equal to x माना हुआ है हमने और x की वैल्यू आई है टेन, यानी दस जवाब राइट हैं राकेश के। And incorrect answers, incorrect answers को हमने ऊपर लेट किया हुआ है 16 माइनस एक्स, तो यहाँ 16 में से ये x minus कर देंगे जो कि 10 है और ये आ गया है 6। तो 6 वो क्वेश्चंस हैं जो राकेश ने गलत अटेम्प्ट किए। अब देखिए आप 10 और 6 16 ही हो गया ना, और उसने 16 क्वेश्चन ही पूरे अटेम्प्ट किए थे, तो ये क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।